हेलो दोस्तों, कैसे हो आप दोस्तों? आज आपको बताने वाले हैं EPS 95 पेंशन वृद्धि से संबंधित एक और नया अपडेट निकल कर आ रहा है। नई जानकारी हम आपको देंगे इस वीडियो के माध्यम से। और दोस्तों यहाँ पर प्रयागराज से यहाँ पर ये जो न्यूज़ निकल कर आ रही है या अपडेट जो निकल कर आ रहा है EPS 95 राष्ट्रीय संघर्ष समिति के द्वारा निकल कर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो बैठक हुई है, सभा हुई है, इसके अंदर कमांडर अशोक रावत जी ने यहाँ पर संबोधित किया है और भी EPS 95 पेंशन धारक वहाँ पर मौजूद हुए थे। छोटे बड़े पद पर जो भी बैठे हैं EPS 95 का जो एनएससी की टीम के द्वारा राष्ट्रीय संघर्ष समिति द्वारा जो चलाया जा रहा है, उनके सभी पदाधिकारी वहाँ पर मौजूद थे। वहाँ पर उनका जोर जोरों से सम्मान किया गया है और वहाँ पर जो बातें हुई है उनका पेंशन की बढ़ोतरी से संबंधित बातें हुई है और कैसे कैसे आगे का जो प्रोसेस होगा वह सब कुछ बातें वहाँ पर हुई है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको ये बताएंगे, वीडियो में सुनाएंगे, आपको समझ में आएगा। तो दोस्तों चैनल पर अगर आप नए हो ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि हम EPS 95 पेंशन वृद्धि संबंधित छोटा नया बड़ा अपडेट जो भी निकल कर आता है चैनल के माध्यम से हम आपको शेयर करते हैं। तो चलिए वीडियो में बताते हैं पूरा प्रोसेस। तो दोस्तों यहाँ पर जो अपडेट निकल कर आ रहा है यहाँ पर बता देते हैं आपको EPS 95 पेंशन वृद्धि संबंधित यहाँ पर जो कमांडर अशोक रावत जी है, एनएससी के बड़े बड़े नेता यहाँ पर मौजूद हुए थे। तो इस जगह पर जो सभा हुई थी, इस सभा के अंदर प्रयागराज के अंदर ये सभा हुई थी यूपी के अंदर, ठीक है। तो साथियों एनएससी यूपी की तरफ से एक ये बहुत बड़ी सभा हुई थी। इसके अंदर जो भी इनकी बैठक हुई है उसके अंदर जो डिस्कस निकला है या जो उसमें डिसीजन निकला है वह भी बता रहे हैं आपको। भव्य सभा समारोह हुआ था और राष्ट्रीय जो भी इनके नेता थे वो वहाँ पर सभी आमंत्रित हुए थे। वहाँ पर कमांडर अशोक रावत जी ने सभी को लगातार इस दौरे के बाद एक दौरा यह भी किया था जो प्रयागराज के अंदर मौजूद था, ठीक है। अब इसके अंदर जो भी पेंशनर थे, जो भी पेंशनर संगठित हुए थे, पेंशन की जो जागृत करते हैं, जागृत करने के लिए और उनको पूरे देश में इस तरह की जो मीटिंग है उसके बारे में बताने के लिए कि जो EPS 95 पेंशन धारक की जो पेंशन बढ़ोतरी संबंधित जो ये मांग चल रही है, यह है आधो लोगों को तो पता ही नहीं है, जो भी पेंशन धारक है उनको पता नहीं है। तो इस तरह की जो ये बात है निकल कर आ रही है यहाँ पर। इसके बारे में इन्होंने यह भी अवगत कराया था कि हमारा जो बात है श्रम मंत्रालय से भी हो चुकी है, epfo से भी लगातार बातें हमारी हो रही है। कमांडर अशोक रावत जी ने यहाँ पर यह भी अवगत कराया और कहा कि epfo ऑफिस और श्रम मंत्रालय ने यह कहा था कि हमारी जो है बात आपसे, आपके द्वारा जो भी हमको मैसेज मिला है या फिर जो भी आपने ज्ञापन हमको सौंपा है वह हम इसके बारे में ही सोच रहे हैं। आपकी मिनिमम पेंशन बढ़ोतरी को लेकर जो भी यहाँ पर बात होगी या फिर जो भी रिजल्ट होगा वह हाई कमान के ऑर्डर के अनुसार हम आपको जल्द ही बताएंगे और यहाँ पर पॉजिटिव आपको बात सुनने को मिलेगी। यहाँ पर किस कुछ इस प्रकार की बातें हुई थी और जल्द ही इस फैसला लिया जाएगा इसके ऊपर। और कमांडर अशोक रावत जी ने यहाँ पर यह भी बताया था कि यह दबाव जो है वो सरकार पर बनाकर रखना है, बरकरार रखना है, क्योंकि पूरे देश के अंदर जो ये वाजिब मांग उठ रही है EPS 95 पेंशन धारकों की, यह एकदम जायज़ है, क्योंकि EPS 95 पेंशन धारकों की जो मांग है वह एकदम जायज़ है। क्यों? क्योंकि EPS 95 पेंशन धारकों को अब भी 700, 800, 900, एक हज़ार, ग्यारह सौ रुपये तक ही पेंशन मिल पाती है, जिससे EPS 95 पेंशन धारकों का यहाँ पर गुजारा नहीं हो पाता है। और इसकी मांग को लेकर EPS 95 NAC की टीम के द्वारा या एनएसी संगठन के द्वारा बहुत बड़े-बड़े आंदोलन हो चुके हैं। हर मंत्री, हर उच्च मंत्री या फिर सरकार, epfo ऑफिस, यहाँ तक कि उच्च न्यायालय तक भी यहाँ पर बातें जा चुकी है, कुछ सुप्रीम कोर्ट तक बातें जा चुकी है। यहाँ तक अभी तक इसकी जो अठहत्तर लाख जो भी पेंशनर्स है, EPS 95 पेंशन धारक है, उनकी काफ़ी संख्या है और इनकी जो मांग है अभी तक पूरी नहीं हो पाई है। तो इसके लिए कमांडर अशोक रावत जी एकदम जुट है और अपने संगठन को चला रहे हैं ताकि EPS 95 पेंशन धारकों की जो यहाँ पर ये मजबूरी है, क्योंकि 700, 800, 1000 या 1100 रुपये में किसी प्रकार का कोई गुजारा नहीं हो पाता है। मंथली में अगर ऐसा पैसा आता है EPS 95 पेंशन धारकों के खाते में तो इससे गुजारा नहीं हो पाता है। यहाँ पर हर सरकार को यहाँ पर बताया गया है, सरकार तब भी जब भी यहाँ पर ये बातें हुई है तो उनको यही स्थिति बताई गई है, लेकिन सरकार ने अभी तक किसी प्रकार की उनकी गुजारिश को नहीं सुना है या मांग को अभी तक नहीं सुना है, क्योंकि कम से कम 7500 की जो मांग हो रही है, प्लस डीए प्लस मेडिकल सुविधा, पति पत्नी दोनों को मेडिकल सुविधा मिलनी चाहिए, कुछ इस प्रकार की उनके द्वारा मांग की जा रही है। तो दोस्तों वहाँ पर यही बातें हुई थी और कहा था कि हमारे संगठन को बढ़ावा आप देते रहें, हम जो ये संगठन है चला रहे हैं ये आपके हित में ही चल रहा है, क्योंकि EPS 95 पेंशन धारकों की जैसे ही मांग जो सुनवाई होगी और वह जल्द होने वाली है, उन्होंने यह भी बताया था। तो आपको इससे पहले का मेरा एक वीडियो भी मिला होगा, उसके अंदर यही बताया था कि EPS 95 पेंशन धारकों की जो मांग है जल्द ही पूरी होगी। यह शब्द खुद कमांडर अशोक रावत जी ने बताया
मैं आपको बता दूँ, हमारा काम निश्चित होने वाला है। आप यकीन रखिए, हमारा काम निश्चित होने वाला है। उसके ऊपर अभी 9 तारीख को आदरणीय वीरेंद्र सिंह सर जो हमारे महासचिव है, वो श्रम मंत्री से मिले। मैं नहीं जा पाया, मैंने बोला आप जाओ। तो गए, मिले। श्रम मंत्री ने उनको बुलाया और कहा कि भाई मैं आप ही के काम के लिए बैठा हूं, हम युद्ध स्तर पे आपका काम कर रहे हैं। ये श्रम मंत्री के शब्द है। इसके पहले वित्त मंत्री से हम दो बार मिले, इस बार जो लेटेस्ट मिले।
था, क्योंकि उनको उच्च जो भी मंत्रियों से उनकी बातें होती है, श्रम मंत्री हुआ या epfo के उच्च मतलब कि अधिकारी होते हैं उनसे बातें होती है, तो वह सब बातें हमको बताते हैं वीडियो के माध्यम से, या जो भी बैठक होती है या फिर जो भी सभाएँ होती है उसके माध्यम से EPS 95 पेंशन धारकों की जो मांग है उसका यहाँ पर वह उठाते रहते हैं और यहाँ पर वो चाहते हैं कि जो ये मांग है जल्द ही EPS 95 पेंशन धारकों की पूरी हो, ताकि हर EPS 95 पेंशन धारकों को जो मांग है इसकी पूर्ति जैसे ही होगी तो सभी को इसका लाभ मिलेगा। आने वाली जो पीढ़ी में जो भी इस प्रकार से रिटायर्ड होंगे उसके बाद उनको भी इस प्रकार की पेंशन मिलने लग जाएगी। तो ऐसा उन्होंने यहाँ से प्रेजेंट से लेकर फ्यूचर तक की बात को समझाया था और प्रयागराज के अंदर एक अच्छी सभा करके अपना संबोधित किया था। अपने EPS 95 पेंशन धारकों को, सभी को, जितने भी पेंशन धारक हैं वहाँ पर मौजूद थे। तो प्रयागराज से यह उन्होंने अपना जो भाषण है वह संबोधित करते हुए बताया और समझाया। तो दोस्तों इस प्रकार की वहाँ पर बातें हुई थी। तो इस प्रकार यहाँ पर जो बात निकल कर आ रही है यह यही है कि EPS 95 पेंशन धारकों की जो मांग है वह जायज़ है, जल्द ही सरकार इसको पूरा करे, नहीं तो EPS 95 पेंशन धारक जो है इसके विपरीत जा सकते हैं और बड़े-बड़े आंदोलन देखने को सरकार को मिल सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको जो ये जानकारी दी है प्रयागराज से जो निकल कर आ रही थी वह आपको समझ में आ गई होगी। तो दोस्तों नया अपडेट आपको मिल गया होगा। तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर कर लेना, क्योंकि हम EPS 95 पेंशन वृद्धि संबंधित छोटा नया बड़ा अपडेट जो भी निकल कर आता है वह मैं मेरे आपके चैनल के माध्यम से शेयर कर देता हूं, ताकि आपको हर अपडेट पता लगता रहे कि EPS 95 पेंशन धारकों की जो मांग है उनको कब तक पूरा सरकार करेगी। तो दोस्तों मिलते हैं नए और नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।